सोशल मीडिया पर जैन समाज के सबसे लोकप्रिय JainNews चैनल चैनल आपको कहते हैं तीर्थों की संरक्षण करने का आह्वान किया था और तीर्थों की जानकारी अब देने की मुहिम जैसे शुरू कर दी है। कल बताई थी आपको कचनेर की और आज हम एक और कहते हैं देव जनित जिनालय में आज लेकर जाएंगे, भिण्ड के पास लेकर जाएंगे, चंबल घाटी के पास। शौरीपुर है ना, वहाँ से 60 किलोमीटर दूर, और महामृत्युंजय तीर्थ है वहाँ से 3 किलोमीटर दूर। भिण्ड के भरोसा है ना, वहाँ से मुख्य जिला नर से महज 25 किलोमीटर दूर है बरही ग्राम। बरासों से चलते हैं तो बरही ग्राम में आज आपको वह प्रतिमा दिखाएंगे जो कहा जाता है देवों द्वारा बनाई गई है। हाँ, बरही ग्राम की बात कर रहे हैं आपसे। यहाँ पर अगर इतिहास को काल चक्र पीछे घुमाएं और चौथे काल में पहुंच जाएं तो 2500 साल पहले हमारा जिनका जिन शासन चल रहा है, ऐसे महावीर स्वामी का समोशरण यहीं बरही में आया था। बहुत बड़ा व्यवसायिक केंद्र था। पहले सूत का व्यवसाय यहाँ जोरों पर चलता था और दूर दूर तक सूत की सप्लाई होती थी। लेकिन धीरे धीरे समय पलटा गया, इतिहास चक्र चलता गया और जैन यहाँ से थोड़े निकलने लगे। आज भी चंबल घाटी पर यह बरही ग्राम में जो मंदिर है ना, वहाँ पर 11वीं सदी से 16वीं सदी की लगभग 150 प्रतिमाएं आपको यहाँ मिल जाएंगी। अजितनाथ भगवान की मूल प्रतिमाएं जिसकी आज हम बात कर रहे हैं। कहते हैं वेदी थी, वेदी बननी थी, मंदिर की तैयारी हो रही थी कि बात है 1520 सन के आसपास। आप कहते हैं क्या देव आते हैं, विश्वास नहीं करते हैं। अब पंचम काल में कहाँ देव आए, पर कहा तो जाता है जब हम कोई विधान करते हैं उनको अनुसरण करके करते हैं। आप भी आओ हमारे साथ, विधान पूजा में भाग लीजिए, फिर उनको विदाई भी करते हैं। इसका मतलब कहीं ना कहीं बात तो सत्य है, देव आते हैं। बात 1520 ईस्वी की कर रहे हैं, तब भी ऐसी घटना हुई। एक ही दिन में वेदी तैयार होकर खड़ी हो गई और उस पर अजितनाथ भगवान की प्रतिमा विराजमान थी। किसी ने नहीं बनाई थी, कोई लेकर नहीं आया था। अभी वेदी की तैयारी करनी थी कि एक दिन में यह कहां से वेदी आई, कहां से विराजमान की, किसने की, कब की, क्यों की, यह किसी को मालूम नहीं चला। सबको मानना पड़ा कि यहाँ की धरती में आसपास जो रक्षित देव थे उन्होंने देवी देवताओं का आह्वान किया और देवों ने आकर इसको यहाँ पर विराजमान किया। इसलिए इस जिनालय में लिखा हुआ है देव जनित जिनालय, जो आप देख भी रहे हैं ऊपर लिखा हुआ dev janit jinalaya है। ये यह किसी मनुष्य द्वारा, कारीगरों द्वारा, किसी राजा द्वारा, किसी मंत्री द्वारा, किसी संतरी द्वारा नहीं, यह तो खुद देवों द्वारा बनाई गई अजितनाथ भगवान की वेदी है, जो आज भी अपने चमत्कारों से हर को आकर्षित कर लेती है। लोगों की भीड़ बढ़ने लगी यहाँ पर, और फिर क्या किया कि यहाँ पर पास में ही चंबल के तट पर है। ग्वालियर से लगभग 110 किलोमीटर पड़ता है, इटावा से लगभग 12 किलोमीटर की दूरी है। इस जगह की 31 फीट ऊंची पहाड़ी है और उस पर 21 फुट की अजितनाथ जी की नई प्रतिमा भी यहाँ पर विराजमान की गई है, जो आप देख रहे हैं। अब इसको क्षेत्र को बहुत बड़ा कर दिया गया है, लोग आकर्षित होते हैं। कभी आप आइएगा, एक बार आएंगे गदगद हो जाएंगे। जिस प्रतिमा को किसी ने नहीं बनाया, जिस वेदी को किसी ने तैयार नहीं किया, वह वेदी और प्रतिमा आज भी आपको दिखेगी। हैरान होंगे कि यह भी ऐसा होता है कि एक दिन में वेदी और प्रतिमा आकर यहाँ विराज जाती है। कोई इंसान नहीं बनाता, कहते हैं देव आके बनाते हैं, इसलिए इसको देव जनित जिनालय कहते हैं। बरही ग्राम भिंड के अंदर अगली बार आसपास आए जरूर आइएगा। सादर jaijinendra.